अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं एकदम ऑथेंटिक recipe जो कि मिडल ईस्ट की recipe है, हम सब जानते हैं, जिसका नाम है chicken mandi rice. बहुत ही मज़ेदार और फ्लेवरफुल बनती है। और ये जो चिकन है यूजुअली वो लोग स्टीम दे के बनाते हैं, बट हम वैसा नहीं बनाने वाले हैं। मैं विदाउट ओवन और विदाउट तंदूर के आपको बनाकर बता रही हूँ कि कैसे बनाते हैं mandi chicken rice एकदम ऑथेंटिक स्टाइल के अंदर, फ्लेवरफुल वैसे ही। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है एक किलो तक की चिकन। मैंने जो तंदूरी के लिए जो रहती है ना फुल लेग पीस, वैसा वाला लिया है। आप चाहें तो पूरी साबुत एक किलो तक की चिकन ले सकते हैं, बड़े बड़े पीस रखिएगा। अच्छा, इसमें चर्बी निकाल के इस तरीके से स्लिट्स मार लीजिए आगे और पीछे बहुत अच्छे से, और धो के दो तीन पानी से फिर नितारने छन्नी के ऊपर 10-15 मिनट साइड पर रख दीजिए। आप चाहें तो थोड़ा सा पैट ड्राई भी कर सकते हैं। और इसे एक बर्तन में डाल दीजिए। मैंने एक पातर यानी कि थाली के अंदर डाल दिया है। सबसे पहले हम एक मसाला बना लेते हैं, मांडी का मसाला। ये है दो टेबलस्पून साबुत धनिया, इसके साथ साथ चार छोटे चाय के चम्मच साबुत ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा जो हम कहते हैं, ज़ीरा जो है वो, दो छोटे चाय के चम्मच सौंफ, एक छोटे चाय का चम्मच काली मिर्च, आठ इलायची हरी वाली और दस लौंग, एक बड़ी इलायची, वन फोर्थ पीस जायफल का, एक जावित्री, एक बड़ी सी डांडी दालचीनी की। और इन सारी जो मसाले हैं साबुत वाले, इन्हें मिक्सर जार के अंदर डालकर बहुत अच्छा इस कदर पीस लीजिए। अब ये पाउडर मसाले में से दो टेबलस्पून भरकर प्याले के अंदर निकालकर ये मसाले, मांडी मसाले को साइड पर रख दीजिए। हम चावलों के अंदर डालेंगे। अब ये वाले जिसके अंदर से निकाला है उसके अंदर हम थोड़ी चीज़ें डाल देते हैं। नमक डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच, दो छोटे चाय का चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। आपका ज़्यादा स्पाइसी हो तो आप कम डालिएगा। और एक छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला भी डाल दीजिए। डेढ़ दो टेबलस्पून जितना ऑलिव ऑयल डाल दीजिए और दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। एक पूरा जो नींबू होता है, ये देखिए ये साइज़ का था, इसे निचोड़ कर अच्छे से निकाल कर डाल दीजिए जूस इसका, और जो भी बिज्जे हो वो फेंक दीजिएगा। हाँ, थोड़े से पानी के अंदर मैंने तीन चार पिंच ज़ाफ़रान के डालकर थोड़ी देर पहले भिगाने रख दिया था, ये मैं सारा डाल देती हूँ। अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए ये सारी चीज़ों को।
हल्का सा मुझे स्पाइस ज़्यादा चाहिए तो मैं यहाँ एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक्स्ट्रा डाल रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो कोई बात नहीं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अभी जो हमारी चिकन है धो वो के रखी है उस पर ये बहुत अच्छे से वेल कोट कीजिए। सबसे पहले तो हाथों की मदद से रब कीजिए, हाथ मेरे धोए हुए हैं बहुत अच्छे से। अच्छा, बहुत अच्छे से वेल रब कीजिए आगे पीछे स्लिट्स के अंदर और उसके बाद बहुत अच्छे से ये जो मसाला है आगे पीछे लगा दीजिए साइड्स वाइड्स पर, अच्छे से वेल कोट कर दीजिए चिकन को हमारी सारी। ये देखिए मैंने सारी वेल कोट कर दी ना। अब आप चाहें तो एक घंटा, दो घंटा, चार घंटा, मैं तीन चार घंटे के लिए रख रही हूँ ढककर फ्रिज के अंदर। आप आपके हिसाब से जितना समय हो उतने समय के लिए रख सकते हैं। आप चाहें तो ढककर फ्रिज के अंदर अगले दिन मसाला लगा के रख दें और नेक्स्ट डे आप इसे पका सकते हैं। ये है आधा किलो बासमती चावल। अच्छा, मैंने है ना इसे एक कप के हिसाब से मेजर किया तो ढाई कप निकल रहा है। अब, अब आपके कप के हिसाब से मेजर करके दिमाग में रखिएगा क्योंकि आगे ये मेजरमेंट हमें काम आने वाला है। इसे दो तीन पानी से धो के अच्छे से साफ पानी के अंदर भिगाने रख दीजिए। इस mandi rice के साथ ना टमाटर की चटनी सर्व की जाती है तो मैं वो बना लेती हूँ। एक फ्राई पैन के अंदर ऑलिव ऑयल थोड़ा डाल दीजिए, अच्छा गर्म हो जाए तो ये है आधा किलो अच्छे लाल टमाटर, इसे मोटा मोटा मैंने काट लिया और इसे बार बार चलाते हुए चार पाँच मिनट तक फास्ट आंच पर भून लीजिए। हल्का हल्का देख सकते हैं आप नीचे लगने लगे तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे साइड पर ठंडा होने के लिए रहने दीजिए। हम आगे इसका काम करेंगे। दो तीन घंटे हो चुके हैं, यहाँ पर मैंने फ्राई पैन रख दिया। इनफैक्ट मैं फ्राई पैन को साइड पर रख के एक कढ़ाई रख देती हूँ और कढ़ाई के अंदर तेल अच्छे से ज़्यादा डाल दीजिए और जब अच्छा गर्म हो जाए तो हमारी जो चिकन है इसे डाल दीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर। अच्छा, दो ही समा पाएंगी यहाँ पर, तो दो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ और इसे फास्ट आंच पर तकरीबन एक से दो मिनट तक, मैंने दो मिनट तक इसे फास्ट आंच पर इसी तरीके से पकने दे रही हूँ। और तीसरी वाली चिकन है ना, मैंने वो जो फ्राई पैन है ना वहाँ साइड पर लगा दिया है कि वहाँ तीसरी चिकन भी होती रहे। चलिए, जब अच्छा दो तीन मिनट हो जाए तो चूल्हे को मैंने कर दिया स्लो आंच और इसे तकरीबन पंद्रह मिनट तक पकने दीजिए। जब पंद्रह मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और पलट कर भी पंद्रह मिनट पकने दीजिए। जब तक पंद्रह मिनट चिकन फ्राई हो रही है, जो टमाटर है वो बहुत अच्छे ठंडे हो चुके हैं, तो इन्हें मैंने मिक्सर जार के अंदर डाल दिया। अच्छा, मैंने यहाँ टमाटरों को थोड़ा सा फ्राई किया ऑलिव ऑयल में। आपको नहीं करना है तो कोई बात नहीं, फ्राइंग स्टेप आप स्किप कर सकते हैं, डायरेक्टली मिक्सर जार के अंदर कच्चे टमाटर भी डाल सकते हैं। आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, दो तीन हरी मिर्चियों को स्लिट मारकर डाल दीजिए, सात कली लहसुन की, आधा छोटे चाय का चम्मच ज़ीरा पाउडर और वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच भरकर नमक या नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए। आधे नींबू का रस पूरा निचोड़ कर डाल दीजिए। अच्छा, मुझे थोड़ा सा मिर्च ज़्यादा चाहिए तो मैंने छोटी सी एक डंडी मिर्ची की भी डाल दी हूँ और एक मुट्ठी कोथमीर यानी कि हरा धनिया धोकर डाल दीजिए।
आठ दस पुदीने के पत्ते भी डाल दीजिए, बट मेरे पास जो सूखा हुआ पुदीना है वो रखा है तो मैं वो डाल देती हूँ और इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। और ये देखिए बन गया हमारा बढ़िया सा जो टमाटर वाली चटनी है जो ये सर्व करते हैं mandi rice के साथ, ये हो गई है रेडी। से साइड पर रख दीजिए। पंद्रह मिनट भी हो चुकी है उसी के साथ साथ तो मैंने चिकन को निकाल लिया। बहुत अच्छे से चिकन हो चुकी है, दोनों ओर से पंद्रह पंद्रह मिनट रखा था। और अब यहाँ पर मैं पतीली डाल देती हूँ जिसमें मैं बना रही हूँ चावल। तो दो टेबलस्पून भरकर असली घी डाल दीजिए, आप चाहें तो ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं, ऑथेंटिक बनाना है तो, या फिर आप नॉर्मल ऑयल भी डाल सकते हैं। अभी अच्छा गर्म हो जाए तो थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम में डालकर कुछ सेकेंड्स के लिए ही बार बार चलाते हुए फ्राई कर लीजिए। हल्का सा कलर चेंज होने लगे तो यहाँ पर मैं थोड़े से ये जो आते हैं ना किशमिश, वो डाल देती हूँ और इसे भी डालकर सिर्फ 10-20 सेकेंड फ्राई कीजिए और इन सारों को नितार कर निकाल कर साइड पर रख दीजिए ऐसे। अब इस घी के अंदर थोड़ा सा ऑलिव ऑयल डाल दीजिए या फिर नॉर्मल तेल जो आता है वो डाल दीजिए, लेकिन बहुत गर्म हो रहा है तो सबसे पहले मैंने प्याज डाल दी। वैसे ये दो मीडियम साइज़ की स्लाइस करी हुई प्याज है। अब यहाँ पर मैं ऑलिव ऑयल डाल देती हूँ, थोड़ा सा वन फोर्थ कप से थोड़ा सा कम है ये तेल में जो डाल रही हूँ ऑलिव ऑयल। आप सादा तेल भी डाल सकते हैं और इसे बार बार चलाते हुए सिर्फ आपने लाइट गोल्डन बस स्टार्ट ही हो थोड़ा सा लाइट गोल्डन होने के लिए तो वहाँ तक अपने फ्राई करना है। यहाँ पर मैं तीन चार हरी मिर्चियों को इस तरीके से बीच में से तोड़कर डाल रही हूँ और इसे भी डालकर बार बार चलाते हुए फ्राई कर लेती हूँ, सो that थोड़े से जो हरी मिर्ची का जो फ्लेवर है वो भी तो आएगा ना प्याज के साथ तेल के अंदर। मैं ना कुछ सेकंड्स के बाद यहाँ हरी मिर्चियाँ थोड़ी सी फ्राई हो गई तो वो दो तीन निकाल लेती हूँ, प्रेजेंटेशन के लिए अच्छी लगेगी ना। अब इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होने दीजिए हमारी प्याज को। चलिए कलर चेंज हो गया, आप देख सकते हैं। तो चूल्हे को मैंने कर दिया स्लो आंच और दो टेबलस्पून जो हमने मसाला निकाल के रखा था वो डाल दीजिए और क्विकली आप वन फोर्थ कप पानी डाल दीजिए कि मसाला जले ना। अब इसमें मैं डाल देती हूँ, स्लो पर है चूल्हा, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी और आधा छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। बार बार चलाते रहिए, आधा मिनट तक फ्राई कीजिए। जब आधा मिनट हो जाए तो यहाँ मैं पानी डालती हूँ। तो मेरे हैं ढाई कप चावल, तो उसका डबल है पाँच, लेकिन मैं पाँच नहीं डाल रही हूँ, मैं चार कप पानी डाल रही हूँ। अच्छा, यहाँ पर ये दो चिकन क्यूब्स डाल दीजिए। ये वैसे हलाल वाले हैं, ऑनलाइन मैंने मंगाए, आपको भी मिल जाएंगे आसानी से। अच्छा, आपके पास ड्राई नींबू हो जो ब्लैक कलर के दिखते हैं वो डाल दीजिए, मेरे पास नहीं है तो मैं जो नींबू निचोड़ के रखी थी वही डाल दी हूँ। चावलों के भाग का नमक डाल दीजिए, लेकिन ध्यान रहे चिकन क्यूब है ना उसके अंदर भी नमक होता है। अच्छा, अब इसके अंदर है ना मैंने साइड पर थोड़ी सी ज़ाफ़रान है ना पानी में भिगा के रखा है, समझिए ना तीन चार चुटकी होगी। इसे मैं आधा अभी डाल देती हूँ और आधा बाद में डालूंगी। इसे एक बार चला लीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए।
वैसे ये mandi chicken Arabic डिश है तो अरब के देशों में है ना, ये जो काला नींबू, जो सूखा हुआ नींबू बहुत आसानी से मिल जाता है, इंडिया में भी मिल जाता है, लेकिन अगर आपको नहीं मिले तो आप मेरी तरह छिलके डाल दीजिए या फिर आप स्किप कर सकते हैं। अच्छा उबाल आ जाने दीजिए, अच्छा उबाल आ जाए तो चावल जो भीग के रखे हैं, तकरीबन मेरे तो डेढ़ घंटे से भीगे हुए, डेढ़ दो घंटे से भीगे हुए रखे थे, ये मैं डाल देती हूँ नितार कर बहुत अच्छे से और इसमें बहुत अच्छा उबाल आ जाने दीजिए चावलों में भी और अच्छे से इसे पकने दीजिए चावलों को। इस कदर पकाइए कि जो पानी है ना, ये ऑलमोस्ट ड्राई आउट हो जाना चाहिए। थोड़ा ड्राई आउट होने लगे आप देख सकते हैं तो इसमें मैं डाल देती हूँ जो ज़ाफ़रान का पानी साइड पे थोड़ा रखा था, ये डालकर मैं एक बार मिक्स कर लेती हूँ। अच्छा चूल्हे को कर दीजिए स्लो आँच, जब ऑलमोस्ट ड्राई हो जाए पानी, थोड़े से ये जो बिरिस्ता ऊपर से डाल दीजिए और ढाक दीजिए और स्लो आंच करके इसे तकरीबन 12 मिनट तक दम पर पकने दीजिए। आपकी अगर कुछ मैं वज़न रख रही हूँ, आपकी अगर पतीली पतली हो तो नीचे तवा रख दीजिएगा। तकरीबन 12 मिनट हो चुके हैं और खोल लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या बढ़िया से बने हैं माशाअल्लाह और क्या खुशबू आ रही है। और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से खुले खुले और खिले खिले से चावल हैं। चूल्हा में कर देती हूँ बंद और बढ़िया से चावल तो बन चुके हैं हमारे mandi rice. अब इसके अंदर है ना हमारी जो चिकन साइड पर रखी है पकी हुई वो सारी डाल दीजिए इस कदर, और जो चिकन की प्लेट है उसके अंदर जो भी तेल वगैरह जो भी हो वो भी डाल दीजिए इसके अंदर अच्छे से, जो भी बचा हुआ उस प्लेट के अंदर हो तो। साइड पर मैंने पाँच मिनट पहले कोयला गरम पर रखा था तो एक बीच में वाटी रख दीजिए, कोयला गरम हो जाए तो कोयला भी रख दीजिए। और मैं थोड़ा सा ऑलिव ऑयल डालकर इसे क्विकली ढक देती हूँ और इसके ऊपर कुछ वज़न रखकर 10 मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए। 10 मिनट हो जाए, माशाअल्लाह क्या खुशबू आ रही है। इसे निकाल कर फेंक दीजिए कोयले को। और अब मैं आपको बता देती हूँ सर्व कैसा करना है। सबसे पहले एक पातर यानी कि प्लेट के अंदर या थाली के अंदर चावलों को लगा दीजिए, चावलों को तय कर दीजिए इस तरीके से नीचे। अब ये चावलों के ऊपर बादाम, काजू और किशमिश ये जो हमने फ्राई करके रखा था ये ऑल ओवर डाल दीजिए ऐसे। अब इसके ऊपर खूब सारा थोड़ा सा मैं बिरिस्ता डाल देती हूँ, फ्रेशली बनाया है। वैसे इसकी रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है बिरिस्ते की, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अब इसके साइड्स पर मैं चिकन के पीसेस मज़ेदार वाले ग्रिल जैसे दिख रहे हैं वो वाले चिकन पीसेस रख देती हूँ। थोड़ा सा कोथमीर यानी कि हरा धनिया आप चाहें तो डाल सकते हैं। मैंने हरी मिर्चियाँ जो साइड पर निकाल ली थी वो रख दी है और थोड़ा प्रेजेंटेशन के लिए नींबू भी साइड पर रख दिया है। तो ये बन गया मज़ेदार सा डिलीशियस एकदम टेस्टी चटनी के साथ टमाटर की। इसका नाम है mandi chicken rice. वैसे मैंने mandi chicken बनाई है, स्टीम वर्जन भी बनाया है इसका, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। बिरिस्ता भी घर का बना हुआ है, उसका लिंक भी आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार chicken mandi. अगर आप ये recipe बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। recipe अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।